पर रेबरिवान लास्ट क्लासे आमिरा ecology class टा कोडेछे लाम, एबों ताते आमिरा levels up ecological hierarchy वा, ecological organization कोडेछे लाम ताटे आमड़ा schematic representation टाँ शिखे छिलाम, एबों last class से आमी levels of ecological higher की third step ओबदी कोड़िये छिलाम, शेटा होची community, आज़के आमड़ा एक community थेके आमड़ा आबार continue कोड़बो, आच्छा, level of ecological higher की ते जेटा third step छिलो, third step शिटा छिलो तुमार community, आच्छा, community बोलते हैं, आमड़ा जेटा मेंली दूटो जिनीश के फोकस कोड़ी, आक्टा होच्छे, number one, population of different species, एबों, this population of different species, rather different populations, they occupy a particular geographic area, ताले first एटा आमड़ा फोकस कोड़ी community ते, next आमड़ा जेटा फोकस कोड़ी, शेटा होच्छे, their interactions with themselves, मानी कि आमड़ा जोदी डार्वीनेर कॉंसेप्ट धोड़ी, ताले आमड़ा तीन रोको मेर competition देखते पेछी, कि, की, आक्ता इंटर स्पेसिफिक, आक्ता इंटर स्पेसिफिक, आक्ता अन्वाइडेमेंट, एखाने मेन ले जेटा उड़ा Support कोड़ी शेटा होच्छे इनटर स्पेसिफिक इन्टराक्षन, एई जए इंटर स्पेसिफिक इंटराक्शन बिट्वीन दे लीविंग ओर्गनिसम्स एइटाके इकोलोजी बा बायोलोजिकल टर्में बॉला हॉए बायो सिनोसिस मोने कोरे दाखो आमी लास्ट क्लासे आक्टा बोले छेलाम बायो जियो सिनोसिस शेखने आमी बोले छेलाम दा इंटराक्शन विद दा लीविंग और नॉन लीविंग एंवारेनमेंट शेटाई जोदी शुदो मात्रो लीविंग ओर्गनिसम्स तेर मोद्धे हॉए ताहले आम्रा तादेर के बोले थाकी होच्छे बायो सिनोसिस सो कम्यूनिटी बोलते आम्रा दूटो जिनीश बुझलाम आक्टा चे पॉपुलिशन अब देफरेंस स्पीसिस ओकूपाइगे जेग्रफिक एरिया और देर इंटराक्शन अमांग देमसल्ब्स एबार आम्रा जेटा पॉर्बो शेटा होच्छे टाइपस अफ कम्यूनिटी आम्रा नॉर्मली त्री टाइपस अफ कम्यूनिटी रेखते पाई आक्टा होच्छे प्लांट कम्यूनिटी नंबर टू होच्छे अनिमल कम्यूनिटी and number 3 होच्छे, microbial community एप्रोक्टेक्टाई, plant community मोलते, the community comprising of mainly plants animal community, it comprises of mainly animals, एखने animals तेर मोध्दे, mainly invertebrates and vertebrates and microbial community mainly comprises of bacteria and virus and fungi एखने प्रोट्टेक्टाटे आमरा तेटा देख्टे पाई, तींटे ते आमरा आक्टाँ term विशोर बाभोहर कोरे था कि that is what we called as species, plant species, animal species, rather microbial species आमना खुब आक्टाँ बोली ना, microbes को थाटा, राधर बाभोहर कोरी, तो species बोलते एखने मिक टो फोकस कोर्छी को थाटा, because we mainly highlight the term species related with the plant and the animal community, species होच्छे, एदर के राधर बॉला होई, unit of classification, राधर, species के बॉला होई, group of, group of interbreeding individuals, interbreeding means the hybridization between different individuals, so group of interbreeding individuals occupying a particular area in a particular time, अच्छे, एबार आमा के तुम्रा ही प्रोशुर्टा कोड़ते पाड़ों, माम, आम्रा जानी, unit of classification बोलते, आम्रा को थाटा ब्याभोहार कोरी, taxon, ता होले आपनी एखाने species को थाटा मेंशन कोरे छेन कानो, taxon होच्छे, the unknown species, the unknown species whose classification is done, जे species टा माधर आजाना, जाड उपरे अम्रा काच कोडी, ता अधर की अम्रा बुली taxon, तो taxon आर की छुई नौई, आक्टा species जाड उपरे अम्रा की कोड़ी, चाक्टे जिनिश्च कोडी, आक्टा description, आक्टा characterization, आक्टा classification, आक्टा species टा unknown थेके, नोणे convert कोडी, ता इस वाट पी कॉल्ड as taxon, तो taxon is नाथिण आ species, whose description, characterization, classification, आद nomenclature are made, शेज़ोर आमे एकाने, species जे, unit of classification कथटा mention कोडे छे, ताला आशा कोडी एकाने, level of organization जेटा 3rd level, बाटा पी कॉल्लीटी, तुम्हां बूस्ते पेल छो, आचा, community पोड़े, जेटा खोब important जे एरियाटा आशे, शेटा होच्छे, number 4, that is ecosystem, आमी last class से already ecosystem निये बोले छी, it is called the functional unit of ecology, तो ultimately एटा होच्छे आक्टा branch, system मने आमणा बुझी आक्टा branch, which deals with the interaction between a biotic and biotic components of the environment. जेटा के आगे दिन आमी last class से आशा कोड़े तुमादेर मोने आच्छे, आमी एक्टा टर्म ब्यापोहर कोड़े छेलां, शेटा के बाला होच्छे, biosynosis, आच्छे, एबार next आमी जेटा के highlight कोड़वो, शेटा चे components of ecosystem, आमारा प्रत्ते की जानी जेहेतु आमारा एकाने दूटो जिनीश फोकस कोड़े, आक्टा अबायोटिक, आक्टा बायोटिक, आबायोटिक एन मोद्धे, मेंली आमारा तीनटे जिनीश के highlight कोड़े, की की? फर्स जेटा तेमारा highlight फोड़े, जेटामारा नॉर्मली देखी, शेटा हुच्छे तोमार एर, water, temperature, light, humidity, all these are regarded as the physical factors of ecosystem. एन मोद्धे जेटा आश्छे, it includes light, atmospheric humidity, temperature, water, air, etc. the second abiotic factor, जेटा physical factor छाडा देखा जाए, that is mainly soil, जेटा के आमारा बोलची होच्छे, adaphic factor, जामान, the factor which is related with soil, एकाने जेटा आश्छे, शेटा होच्छे, soil, water, chemical composition of soil, etc. next जे factor टाश्छे, शेटा के बाला हाई, topographic factor, the factor which is related with the land surface, or the earth surface. So, the third one, it is called the topographic factor, एन मोद्धे, जेटा मेंली आश्छे, altitude, altitude मने होच्छे, the distance from the sea level, sea level थेके कोटो टाय दूरोत्तो, शेटा के मेंली हाईलाइट कोच्छे, एई topographic factor, तो एई गुलो होलो, आ बायोटिक factors, एबार आमी आश्छे, बायोटिक factors एर मोद्धे, एर मोद्धे, मेंली आमार थाके होच्छे, दूर्टो, आक्टा होच्छे, producers, जादेर के आमार अनेक्षमाई बोली, autotrops, because they are capable of photosynthesis, and next one, they are called consumers, consumers are rather heterotrops, एखाने आमी जस शोटे बोलची, next जोखुन आम ecosystem बोलबो, एट आमी आरेक्टो details रे तोखुन बोले दोबो, हे consumer एन मोद्धे आमरा तीन, चार रोखु मेर पाई, राधर आमरा कीखी पाच्छी, आक्टा पाई, primary consumer, next पाई, secondary consumer, next पाई, tertiary consumers, and fourth one, we get it as decomposers, जादेर के बोला हॉई, micro consumers बाई, reducers, क्यानो, because they undergo the decomposition process, so this is all about the ecosystem, and ecosystem mainly comprises of the biotic and abiotic components of the environment and their interaction, okay, next level that is the important most and the higher most level, that is what we called as the fifth one, that is what we called as biosphere, so the fifth one, it is called the biosphere, it is called life-supporting, life-supporting zone of earth, what do you mean by this? these are the part of the earth surface, where this living organisms interact, तबने एतो खोन आम्रा highlight को चलाब, शुदु इंतराक्षिण, Now we will highlight the part of the earth's surface where these living organisms interact among themselves and with the environment. It is called the highest level of ecological hierarchy, the highest level of ecological hierarchy. So, this is all about the levels of ecological organization starting from organisms up to biosphere level. Now, I will show you a short note of definition that is related with this ecology. First definition is, first definition, I am highlighting here as note. First definition, what is landscape? What is landscape? Landscape is a unit of land. Unit of land having specific climates and where different ecosystems operate. Where different ecosystems operate. Okay? This is the first definition. This is the second definition. The second number is very important. That is what we call as biome. Biome is called as biome. I will show you the first biome example. example. Now, example is Tundra desert. Tundra desert. Tundra desert is what we can see? First is particular climate. Number one, particular climate. Number two, specific boundary. Specific boundary by what we called as delimited zone. It is called desert area. It is associated with specific flora. That means the plant species and fauna. So, these are the characteristics of the Tundra desert. So, this area, this regional zone, which is having a particular climate, delimited by a specific area. boundary and associated with flora and fauna. It is called biome. So, this landscape and biome, it is related with the ecology branch. So, the biome, it is called biome. So, this is the specific regional zone, having all these characteristics. So, let me tell you the levels of ecological hazard. तुम्हारा गुश्थे पेरेच्छो, नेक्स दिन आमी इजे population community जे term school आमी ब्याबोहार कोर्लाम, आमी एक खान थेकी carry forward कोरबो, आगे first population density, then population attributes, आश्रकोरी तुमार तुमार देना आमार वीडियो टा भालो लेगेच्छे, जुदी भालो लागे, अबोश्चोई वीडियो सब्सक्राइब कोरवे, thank you.